कप्तान रितुराज और मिचेल की तुफानी पारी और फिर गेंदबाजों की घातक गेंदबाजी से चेने ने हेदराबाद को हरा कर पोइंट स्टेबल के टोप टू में बनाई अपनी जगा अब इसली पहुँचेगी पलियोप में सीएसके तो वहीं हार के बाद टोप 4 से बहार हुई एसरेज लगा बड़ा जटका बदल गया IPL 2024 का पूरा पोइंट स्टेबल का समीकरन तो ऐसे में क्या है पूरी खबर की जनकारी आखिरकार कैसे रितुराज ने खेली है तुफानी पारी और अपनी टीम को पहुँचा दी है टोप IPL 2024 का 46 वा रोमान चक मुकाबला चेने सुपर किंग्स बनाम संडाजर हैदराबाद के बीच खेला गया जहां पर आपको बताएं कि आज संडाजर हैदराबाद ने पहले टोज जीता और पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया वो चेने को पहले बेटिंग करने के लिए आमांतरित किया तो वहीं इसके बाद दोस्तों पहले बले बाजी करने उत्री चेने सुपर किंग्स टीन की सुरुआत खराब रही कप्तान रितुराज के साथ ओपनिंग करने आए अजनिक्या रहाने एक बार फीर फलोप रहे और नौरन बनाकर जल्दी पबलियन लोट ग साइं के कप्तान रितुराज ने तुफानी पारी खेली मगद दुर्भाग से सीजन की दूसरी सतक से चुक गए और मातर चोवन गेंदों में 10 चोके और तीन छक्के से अंठानवे रन ठोकर नट राजन का सिकार हो गए तो हैं डेरिल मिचेल ने 32 गेंदों में 7 चोके और दोनों के बीच 64 गेंदों में 107 रनों के संदार सज़ेदारी हुई इसके बाद क्रीच पर बलेबाजिका ने आये सीबं दूबे ने अंती में तवाही मचाए और एक चोके और चार बेहतरिन छक्कों की मदद से 49 रन ठोक दिये तो हैं MS धोनी ने 5 रन बनाए जिसकी मदद से चैने सुपर किंग्स ने निधारिद 20 ओबर में 212 रनों का अच्छा टारगेट SRH के सामने खड़ा कर दिया हैदराबाद की ओसे दोस्तों भुनेसर कुमान नटराजजन और जैदे उनातकर को एक-एक बिकेट मिला वहीं इसके जवाह में 213 रनों के टारगेट को चेज सालता कर SRH की तगड़ी बेटिंग लाइन अप को विखेर दिया ट्रेविस हेड 13 रन अभिसेक सरमा 15 तो हैं अनमोल गोल्डेन डग होकर चलते बने जिसके बाद दोस्तों फिर बले बाजी करने आये एडर मारकरम और नितिस रेड़ी ने थोड़ी देर अच्छी करी और तुफानी बले बाजी किये मगर इनकी यह पारी थोड़ी कम रह गई और SRH पूरी टीम 134 रन पर ही सिमट गई जिसके ने इस मुकाबले को असानी से 78 रनों से जित गई CSK की और से दोस्तों तुसार देस पांडे ने संदार गेंदवाजी किये इस जीत के बाद CSK टीम को पॉइंट स्टेबल में मिली है बहुत बड़ी खुसकबरी जबकि हार से SRH को लगा है तगड़ा जटका तो चलिए भी एक नजा डालते हैं इस रोमांचक मुकाबले के बाद IPL 2024 के पूरे पॉइंट स्टेबल पर तो दोस्तों आपको बता दे कि पॉइंट स्टेबल के पहले पोजिशन पर रास्थान रोयल के टीम मौजूद है और रास्थान टिम में कुल 9 मुकाबला खेली है जिसमें आरा टीम 8 मुकाबला जीती है जबकि एक में उसे हार म वहीं तिसरे पोजिशन पर दोस्तों चैनेज सुपर किंग्स की टीम आ गई है और CSK अब तक कुल IPL में 9 मुकाबला खेली है जिसमें CSK 5 मुकाबले जीती है जबकि 4 में उसे हार मिली है पॉइंट स्टेबल पर दोस्तों CSK टीम के फिलाल दसंक है वहीं चौनते पोजिश पर लखनो सुपर जैन्स की टीम आ गई है और LSG अब तक कुल 9 मुकाबला खेली है जिसमें CSK 5 मुकाबले जीती है और 5 मुकाबले हार चुकी है पॉइंट स्टेबल पर DC टीम के फिलाल दसंक है वहीं पॉइंट स्टेबल के साथवे पोजिशन पर गुजरा टैटन्स की ट जिसमें GT 4 मुकाबले जीती है और 6 मुकाबले हार चुकी है पॉइंट स्टेबल पर DC GT के आठ अंक है वहीं आठवे पोजिशन पर दोस्तों पंजाब किंग्स की टीम मुझूद है जोब तक कुल 8 मुकाबला खेली है जिसमें पंजाब 3 मुकाबले जीती है और 5 मुकाबले हार चुकी है पॉइंट स्टेबल पर मुंबो एनियस टीम के फिलाल 6 अंक है वहीं पॉइंट स्टेबल के आखरी और 10 वे पोजिशन पर रोयल चेलेंजर बेंगलूरू की टीम आ गई है आरसीबी अब तक कुल 10 मुकाबला खेली है जिसमें आरसीबी 3 मुकाबला जीती है और 7 मुकाबला बुरी तरीके से हार चुकी है पॉइंट स्टेबल पर दोस्तो आरसीबी टीम के 6 अंक है तो दोस्तो आपके हिसाब से आईपिल दोजाचोबीस का खिताब कौन सी टीम जीतेगी आप अपनी राए नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और आईपिल दोजाचोबीस से जुड़ी और ऐसे अपडेट पाने के लिए चेनल को सस्क्राइब जरूर कर लिजेगा वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद